मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में गो तस्करी के शक में उग्र लोगों ने दो आदिवासियों की पीट पीट कर हत्या कर दी। वहीं एक आदिवासी इसमें घायल हो गया। इस घटना के विरोध में ग्रामीण सड़क पर उतर आए और उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 44 पर जाम लगा दिया। कई किलोमीटर दोनों ओर वाहनों की लंबी कतारें लग गई। इस मामले पर कांग्रेस का आरोप है कि इस हत्याकांड में बजरंग दल के लोग शामिल हैं। मिली जानकारी के अनुसार कुरई थाना क्षेत्र के सिमरिया गांव में एक घर में गो हत्या कर मांस निकाले जाने की सूचना मिली। इस पर कुछ लोग वहां पहुंचे जिन पर शक था, उनसे मारपीट शुरू कर दी गई। इस मारपीट में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से घायल हो गया। इसके बाद मंगलवार की सुबह जब आदिवासी समुदाय को इस घटना की जानकारी मिली तो उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग 44 पर जाकर चक्का जाम कर दिया। कुरई से कांग्रेस विधायक अर्जुन माकोडिया सहित अनेक लोग मौके पर पहुंच गए और उन्होंने जाम लगा दिया। सड़क के दोनों तरफ कई किलोमीटर तक लंबी वाहनों की कतारें लग गई। प्रशासन लोगों को समझाइश में लगा रहा, मगर भीड़ की मांग है कि पीड़ित परिवार को नौकरी के अलावा एक करोड़ रुपए का मुआवजा दिया जाए। कांग्रेस का आरोप है कि सिवनी जिले में बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने दो आदिवासियों की पीट पीट कर हत्या की है और एक युवक की हालत इसमें गंभीर बनी हुई है। कोंग्रेस विधायक अर्जुन सिंह माकोडिया धरने पर बैठे हैं और उन्होंने कहा, शिवराज जी ये जंगल राज नहीं तो और क्या है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.